aam aadmi party के प्रदेश संयोजक गोपाल राय ने कल मंगलवार को ऐलान किया था कि aam aadmi party बुधवार 14 सितंबर से पूरी दिल्ली में कूड़ा विरोधी अभियान शुरू करेगी। पहले चरण में 14 सितंबर को गाजीपुर, 15 सितंबर को ओखला और 16 सितंबर को भलसवा लैंडफिल साइट दिखाएंगे। उन्होंने दो टूक कहा, भाजपा को या तो दिल्ली का कूड़ा हटाना होगा या खुद दिल्ली एमसीडी से हटना होगा। उन्होंने कहा कि दिल्ली में पूर्व, उत्तर और दक्षिण से प्रवेश करने पर कूड़े के पहाड़ बदबू से स्वागत करते हैं। ये भाजपा का चमत्कार है। दिल्ली के लोग आज सबसे ज्यादा दुर्दशा की स्थिति में जी रहे हैं। पहले लोग पार्षद के घर चले जाते थे, लेकिन अब वह कह देता है कि मैं पार्षद नहीं हूं। ऐसे में अब लोग किसके पास जाएं? गृह मंत्रालय ने एकीकरण तो कर दिया, लेकिन दफ्तर नहीं खोला। ऐसे में आज हर विधायक कह रहा है कि हम सभी काम कर रहे हैं, लेकिन सफाई का क्या करें। इसलिए aam aadmi party ने फैसला लिया है कि कल 14 सितंबर से 14 अक्टूबर तक पूरी दिल्ली के अंदर भाजपा के इस कूड़ा कूड़ा चमत्कार के खिलाफ दिल्ली में प्रदेशव्यापी कूड़ा विरोधी अभियान पार्टी शुरू करेगी। हम इस हालत में दिल्ली को रहने नहीं देंगे। भाजपा का या तो कूड़ा हट पाँच भाजपा को या तो कूड़ा हटाना पड़ेगा या फिर दिल्ली की एमसीडी से खुद उनको हटना पड़ेगा। इसके बीच का कोई रास्ता नहीं है। आप विधायक atishi ने कहा कि वर्तमान गति से कूड़े के तीनों पहाड़ों को साफ करने में 200 साल लगेंगे। अगर कूड़ा आना बंद हो जाए तो भी 27 साल लगेंगे। इसलिए हम भाजपा के 15 सालों के चमत्कार की सच्चाई दिखाने के लिए दिल्ली की जनता को कूड़े के पहाड़ों पर आने का न्योता दे रहे हैं। आप प्रवक्ता ने कहा कि दिल्ली में कूड़े के हालात हमेशा से खराब थे, मगर पिछले छह महीने में और बदतर होते जा रहे हैं। एमसीडी ने सैकड़ों कूड़े के ढलाव बिना योजना के बंद कर दुकानें खोल दी।
जब जब दिल्ली वालों के रिश्तेदार आते हैं तो वो उन्हें कहते हैं कि जी कैसे पता चलेगा दिल्ली आ गई, तो वो कहते हैं जी जैसे कूड़े का पहाड़ दिख जाएगा आपको पता है दिल्ली आ गई कि आप हमारे घर पहुंचने वाले हैं। तो ये तो दिल्ली वालों के लिए शर्म की बात है। दूसरी बात, आज ये नहीं समझ में आ रहा कि पुलिस हमें क्यों रोक रही है। भाई ये पहाड़ तो दो किलोमीटर दूर से दिखता है, तो आप अगर हमें उसके पास आने से रोकेंगे इसका मतलब ये थोड़ी है वो दिखना बंद हो जाएगा। वो दिखना तो तब बंद होगा जब भारतीय जनता पार्टी दिल्ली को कूड़ा कूड़ा करना बंद करेगी। अब आप ही बताइए, सारे अफसर यहाँ पे खड़े हैं, क्या यहाँ से खड़े होके वो पहाड़ नहीं दिख रहा? बिल्कुल दिख रहा है। दिल्ली वाले उस पहाड़ को देखना चाहते हैं और वो देखना चाहते हैं कि किस तरह से पंद्रह साल में भाजपा ने एमसीडी में दिल्ली को कूड़ा कूड़ा कर दिया है। पर पुलिस को लगता है कि यहाँ पे बैरिकेड लगा के हमें दिल्ली वालों को रोक देंगे।
ये कूड़ा कौन से उसमें आया पर इसमें समझ में नहीं आया अभी तक।
देखिए उस पर।